ग्राम पंचायत मेर मेर में लीला के टीवा में 40 फुट के रावन के पुतले का हुआ दहन ग्राम मेर मेर में हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी मनाया गया दशेहरा पर जिसमें रावन कुम कर्ण मेगनात के पुतले का भी हुआ दहन लिला की टीबा में आतिश बाजी से आस्मान हुआ सत्रंगी मनोज कुमार जोतिशी ने बताया कि आतिश बाजी के नजारों के बीट सायम साथ बजे रावन, कुम्बकन, मेगनाथ के पुटले का हुआ देहन जिसमें आसपास की गाउग दानियों से हजारों की संख्या में लोगों की बीर उमर पड़ी नवल वक मंदल समिती के अध्यक्ष विश्नु कुमार शर्मा ने कहा कि रावन, कुम्बकन, मेगनाथ कुटले देहन के दौरान जय श्री राम के जैकारों से गूंज उठा आसमान 40 फुट उच्चे रावन की नाभी में अमरत कुन सुखाने के लिए भगवान श्री राम का बान लगा तो रावन की आँखों से क्रोथ की ज्वाला फूट पड़ी और रावन का अहनकार जलकर राख हो गया गोविन्द अग्रवाल ने बताया कि नरसिव मंदर से लिला के टीबा दशेहरा मैदान तक भगवान श्री राम लक्षमन वहनुमान जी की शोभायात्रा गाजे भाजे के साथ निकाली गई दशेहरा मैदान रावन देहन कायक्रम में जिला पार्षत शिवदान फागना सर्पंच बीना मनोज रातावाल, सर्पंच कालू राम गुजर, सर्पंच भग्गा राम गुजर, सर्पंच महिंद्र रातावाल सहित जन प्रतीनधी पहुँचे